नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों J R F 2021 Hindi की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई दो पढ़ रहे हैं और इसमें हमने सगुण भक्ति जो कृष्ण काव्य है उसको पढ़ लिया है। आज हम बात कर रहे हैं कृष्ण भक्ति के जो संप्रदाय और उनके प्रमुख कवि हैं उनके बारे में। हालांकि जितने भी जो संप्रदाय है भक्ति से रिलेटेड उनके बारे में हमने थोड़ी सी चीज़ें पहले पढ़ ली थी। अगर आप चाहते हैं कि आप उन लेक्चर्स को देखें एक बार तो आप प्लेलिस्ट में जाकर हमारी जो इकाई दो के नाम से प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने विस्तार से जितने भी भक्ति काल को बांटा गया है अलग अलग भागों में, वो सारी चीज़ें हमने इसमें अच्छे से discuss की हुई हैं। आज हम देखेंगे जो प्रमुख संप्रदाय हैं, चाहे निम्बारक संप्रदाय हो गया या फिर आपका राधा वल्लभी संप्रदाय, गौड़ीय संप्रदाय या फिर हरिदासी संप्रदाय, ये चार जो प्रमुख संप्रदाय हैं इनके बारे में हम देखेंगे। और जो वल्लभ संप्रदाय है देखिए उसके बारे में और उसके जो प्रमुख कवि थे, जितने भी अष्टछापी कवि हैं वो वल्लभ संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं, उनको हमने पहले ही discuss कर लिया है। आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जाके उन्हें भी देख सकते हैं उन लेक्चर्स को। तो चलिए आज हम देखते हैं सबसे पहले जो संप्रदाय है देखिए वो है निम्बारक संप्रदाय। अगर हम बात करें देखिए निम्बारक संप्रदाय की, तो निम्बारक संप्रदाय में कृष्ण के वामांग में सुशोभित राधा के साथ कृष्ण की उपासना का विधान है। तो कहने का मतलब क्या है कि जो निम्बारक संप्रदाय है, अगर हम बात करें इसके प्रवर्तन की या इसके प्रवर्तक किसको माना जाता है, तो ये नाम से ही पता चलता है कि निम्बारक आचार्य ने जिस संप्रदाय का प्रवर्तन किया उसी संप्रदाय को निम्बारक संप्रदाय के नाम से जाना जाता है। इसके साथ ही साथ निम्बारक जो संप्रदाय है देखिए इसको जो अन्य नाम से जाना जाता है, कौन कौन से नाम है इसके देखिए, इसको हंस संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है, कुमार संप्रदाय भी और चतुसन संप्रदाय के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो ये अलग अलग इसके नाम हैं निम्बारक संप्रदाय के। और इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए यहाँ से प्रश्न इस तरीके से ही बन सकता है जितने भी हमारे संप्रदाय हैं कि किस संप्रदाय में कृष्ण के किस रूप का वर्णन मिलता है, या फिर जैसे राधा और कृष्ण का या सिर्फ राधा का, इस तरीके का वर्णन किस संप्रदाय में मिलता है। इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना जितने भी हमारे भक्तिकालीन संप्रदाय हैं वहाँ से बनती है। तो अगर बात करें निम्बार्क संप्रदाय की, तो यहाँ पर देखिए ये युगलोपासना मतलब युगल उपासना मतलब जोड़ा, युगल का मतलब होता है जोड़ा, श्री कृष्ण और राधा के जोड़े रूपी जो रूप है उसका इसमें वर्णन देखने को मिलता है। उन्हीं की पूजा करने को ये महत्व देते हैं निम्बार्क संप्रदाय के अंतर्गत। दूसरा है देखिए कृष्ण के वामांग में सुशोभित राधा। वामांग, वाम का मतलब होता है बायां, मतलब बाएं अंग की ओर जो राधा है वो सुशोभित होती है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी ज़रूरी है। कई बार छोटी छोटी चीज़ें और बारीक चीज़ें पूछ लेते हैं कि राधा जो है कृष्ण के किस अंग की ओर सुशोभित मानी जाती है, तो वामांग। क्लियर है? तो ये हो गया। आगे हम देख लेते हैं अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु है, देखिए समस्त वस्तुओं के मूल स्रोत कृष्ण ब्रह्म ही हैं। मतलब जितनी भी संसारिक जो चीज़ें हैं उन सब का स्रोत क्या माना जाता है? भगवान कृष्ण को ही माना जाता है निम्बार्क संप्रदाय के अंतर्गत। तो ये भी इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। कई बार क्या होता है कि प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है, तीन चार पंक्तियां आपको दी जाती हैं, उनमें से आपने या तो संगत छांटनी है या असंगत छांटनी है। तो जितनी भी चीज़ें हैं वो आपको पता होनी चाहिए। एक तरीके से इसकी विशेषताएं हैं कि इसमें क्या बताते हैं ये कि जितनी भी सांसारिक जो चीज़ें हैं, वस्तुएं हैं, उन सब के स्रोत में क्या हैं, भगवान कृष्ण ही हैं। भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए कृष्ण अवतार धारण करते हैं, ये बात भी निम्बार्क संप्रदाय में कही गई है। ब्रह्म और शिव भी कृष्ण की वंदना करते हैं। तो कृष्ण की वंदना आप देखते हैं, महाभारत आपने देखा होगा, आपका जो श्री कृष्णा लगता था उसमें भी आपने देखा होगा कि स्वयं शिवजी जी भी उनके दर्शन करने आते हैं जब वो छोटे होते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये कह रहे हैं कि ब्रह्म और जो शिव हैं ये भी कृष्ण की वंदना करते दिखाई देते हैं। ये बात सब के सब किसमें है, निम्बार्क संप्रदाय में वर्णित है। आगे है देखिए, इसके बाद निम्बार्क संप्रदाय के बारे में कुछ और चीज़ें। कृष्ण भक्ति से संबंध रखने वाला ये प्रमुख संप्रदाय माना जाता है। तो देखिए ये प्रमुख संप्रदाय माना जाता है किससे, कृष्ण भक्ति से संबंध रखने वाला वैष्णव संप्रदाय। वैष्णव से ही आगे कृष्ण का अवतार हुआ ना, ठीक है। विष्णु के स्थान पर कृष्ण के सगुण रूप का सर्वप्रथम प्रतिपादन निम्बार्काचार्य ने किया। तो ये चीज़ यहाँ पर महत्वपूर्ण है कि विष्णु के स्थान पर कृष्ण के सगुण रूप का सर्वप्रथम प्रतिपादन किसने किया था, ये किया था निम्बार्काचार्य ने। ठीक है, और निम्बार्क संप्रदाय के आदि उपदेशक श्री हंस भगवान हैं। तो देखिए किसको माना जाता है कि जो निम्बार्क संप्रदाय के आदि उपदेशक, आदि उपदेशक का मतलब है कि जो प्रारंभिक में, प्रारंभ में इसके उपदेशक किसको माना जाता था, ये माना जाता था आ, आ, किसको, हंस को। और इसी के चलते इसको क्या कहा जाता है, देखिए इसको कहते हैं हंस संप्रदाय। ठीक है, इसके चलते इसको कहा था हंस संप्रदाय। ये तो हो गई बात कि इसके जो आदि उपदेशक कौन थे, हंस भगवान थे। और हंस भगवान से ये माना जाता है कि उन्होंने किसको आगे वो कथा सुनाई थी, सनकादि को उपदेश दिया। किसने, हंस ने, जो संत सनकादि थे उनको उन्होंने उपदेश दिया। उसके बाद नारद मुनि ने इस उपदेश को ग्रहण किया और उन्होंने आगे निम्बार्काचार्य निम्बार्काचार्य को ये उपदेश प्रदान किया। और इस तरीके से निम्बार्क ने जो है निम्बार्क संप्रदाय का जो प्रवर्तन किया। तो देखिए ये क्रम भी आपको याद होना चाहिए कि आदि उपदेशक कौन थे, ये श्री हंस भगवान जी थे। उनसे आगे उपदेश किसको मिला, ये मिला संत सनकादि को। और इसी के चलते आप देखते हैं कि इसको सनकादि संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है। फिर बाद में नारद मुनि ने उपदेश लिया और नारद मुनि ने आगे उपदेश किसको दिया, आचार्य निम्बार्क को। तो ये पूरा का पूरा क्रम भी आपको याद होना चाहिए निम्बार्क संप्रदाय के बारे में। निम्बार्काचार्य का जो शैशवावस्था का नाम था, देखिए ये था नियमानंद। तो कई बार ये चीज़ें भी पूछी जाती है एग्जाम में कि निम्बार्काचार्य का जो बचपन का नाम क्या था, नियमानंद था।
और निम्बारक का जो अर्थ होता है देखिए, नीम पर सूर्य के दर्शन कराने वाला, इसकी भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो इसके पीछे एक रोचक कहानी है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं हिंदी साहित्य का इतिहास डॉक्टर नगेंद्र का कि किस तरीके से क्यों इनको निम्बारकाचार्य कहा जाता है या निम्बारक इनको क्यों कहा जाता है, ये चीज़ उसमें अच्छे से बताई गई है। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं निम्बारक संप्रदाय के अंतर्गत। देखिए निम्बारकाचार्य को कुछ विद्वान मानते हैं कि ये अत्यंत सुंदर होने के कारण शैशवकाल में इन्हें सुदर्शन कहा जाता था। तो देखिए बचपन में इन्हें किस नाम से जाना जाता था? सुदर्शन कहा जाता था कि ये कुछ एक विद्वान मानते हैं, लेकिन अधिकतर जो मत है वो ये कहता है कि निम्बारक को भगवान के कृष्ण सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है, कि कृष्ण का जो सुदर्शन चक्र है उसी का अवतार किसको माना जाता है? निम्बार्काचार्य को माना जाता है। तो ये बात भी कई बार परीक्षा में पूछी जाती है कि किसका अवतार माना जाता है निम्बार्काचार्य को, तो वो है सुदर्शन चक्र। ठीक है, अब है निम्बार्क का जो दार्शनिक सिद्धांत क्या है। तो दार्शनिक सिद्धांत इसके बारे में हमने पहले discuss कर लिया था कि इनका जो सिद्धांत देखिए ये द्वैता द्वैतवाद है। ठीक है, द्वैताद्वैतवाद क्या है ये भी हमने अपने प्रीवियस जो हमें पीछे लेक्चर्स तैयार किए हैं वहाँ पर अच्छे तरीके से discuss किया हुआ है। जब हम भक्तिकाल के बारे में पढ़ रहे थे, प्रारंभिक जो लेक्चर था हमारा भक्तिकाल के संबंध में, वहाँ पर हमने द्वैताद्वैतवाद, द्वैतवाद, अद्वैतवाद इन सब के बारे में अच्छे से विस्तृत तरीके से जानकारी प्राप्त कर ली थी कि द्वैतवाद का मतलब क्या है, अद्वैतवाद का मतलब क्या है और द्वैताद्वैतवाद का मतलब क्या है। आप चाहें उन लेक्चर्स को एक बार ज़रूर देख लें। नेक्स्ट देखिए कि निम्बार्क संप्रदाय की सबसे बड़ी गद्दी राजस्थान के सलीमाबाद स्थान पर स्थित है। तो ये भी महत्वपूर्ण चीज़ है कि निम्बार्क संप्रदाय की जो सबसे बड़ी गद्दी है वो कहाँ पर है? सलीमाबाद पर स्थित है। क्लियर है? तो दोस्तों ये थी महत्वपूर्ण जानकारी निम्बार्क संप्रदाय के बारे में। अब हम देख लेते हैं कि निम्बार्क संप्रदाय के जो प्रमुख कवि हैं और उनकी काव्य कृतियाँ हैं वो कौन-कौन सी मानी जाती हैं। लेकिन उससे पहले हम निम्बार्क के जो चार शिष्य हुए हैं उनके बारे में जान लेते हैं और उनके जो पांच ग्रंथ हैं देखिए उनके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ से आपने याद रखना है चार इनके शिष्य हुए हैं और पांच इनके क्या हैं, ग्रंथ हैं। तो देखिए सबसे पहले अगर हम इनके शिष्यों की बात करें तो इसमें श्रीनिवासाचार्य, अदुम्बाचार्य, गौर मुखाचार्य और श्री लक्ष्मण भट्ट हैं। तो ये सब के सब इनके आचार्य हैं, चार आचार्य। और इनकी जो रचनाएं हैं, इनके जो ग्रंथ हैं देखिए वो क्या हैं, वो पांच ग्रंथ हैं। वेदांत पारिजात सौरभ, दश श्लोकी, श्री कृष्ण सत्वराज और महंत रहस्य षोडशी, प्रपन्न कल्प पल्लवी। तो ये इनके पांच क्या हैं, ये इनके प्रमुख ग्रंथ माने जाते हैं। क्लियर है? तो आपने इनको इस तरीके से याद रख देना है। सबसे पहले जो निम्बार्क संप्रदाय के प्रमुख कवि माने जाते हैं वो किसको माना जाता है? निम्बार्काचार्य को माना जाता है। निम्बार्काचार्य के चार शिष्य हुए और पांच इन्होंने ग्रंथों की रचना की है। अन्य जो इनके लेखक, अन्य जो कवि और उनकी कृतियां हैं देखिए उनमें से सबसे पहला जो नाम है ये है श्री भट्ट का।
ठीक है, श्री भट्ट कौन थे? ये केशव कश्मीरी के प्रधान शिष्य थे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार, और हित सुखी का इनको अवतार माना जाता है, हितु सुखी का अवतार। तो छोटी छोटी चीज़ें हैं, ज़्यादा डीप यहाँ से पूछने की आज तक पूछा नहीं गया है वैसे, लेकिन कई बार क्या होता है कि Ugc net की परीक्षा है, बहुत डीप जाके भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैं आपके बीच में रख रहा हूँ कि जो जो पूछी जा सकती हैं वही चीज़ें मैंने आपके बीच में रखी हैं। अगर बात करें श्री भट्ट के ग्रंथों की तो देखिए इनका जो ये युगल शतक ग्रंथ है ये बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथ है, इसमें इनके सौ पद हैं। ठीक है, और शतक का मतलब भी तभी कहा गया है शतक से। ठीक है, और इनकी जो आदिबानी है देखिए ये इनकी दूसरी रचना मानी जाती है, लेकिन डॉक्टर नगेंद्र ये कहते हैं कि जो आदिबानी है ये युगल शतक का ही रूप है, ये कोई अन्य रचना नहीं है। जबकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास में आपको ये अलग से दी हुई मिलेगी कि आदिबानी इनकी दूसरी रचना है। तो ये चीज़ें दो अलग अलग चीज़ें हैं, ये शुक्ल मानते हैं, लेकिन नगेंद्र कहते हैं कि ये इसी का ही रूप है। क्लियर है? तो ये हो गए पहले जो निम्बारक संप्रदाय के कवि थे श्री भट्ट। दूसरे हैं देखिए हरिव्यास देव। तो हरिव्यास देव है ये श्री भट्ट के शिष्य थे, जो पहले कवि थे उनके शिष्य माने जाते हैं। और इनकी जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए ये शाक्तों को वैष्णव इन्होंने बनाया और उनमें भक्ति का प्रचार किया। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि शाक्तों को वैष्णव किसने बनवाया और उनमें भक्ति का प्रचार किसने किया। तो ये हैं हरिव्यास देव। और हरिव्यास देव किसको कौन है? वो श्री भट्ट के शिष्य हैं। ठीक है, इनके ग्रंथ हालांकि पांच माने जाते हैं, जिनमें से चार संस्कृत के और एक ब्रज भाषा का है। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि इनके जो पांच ग्रंथ हैं वो उपलब्ध एक तरीके से नहीं है या इनको प्रामाणिक नहीं माना जाता है। जो प्राप्त ग्रंथ हैं इनमें वो महावाणी है, और ये महावाणी किसमें रचित है? ये ब्रजभाषा में रचित इनका महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। क्लियर है? आगे है देखिए तीसरे जो कवि हुए हैं निम्बार्क संप्रदाय के, वो हैं परशुराम देव। तो परशुराम देव ये है देखिए हरिव्यास देव के शिष्य। पहले हम क्या पढ़ रहे थे, श्री भट्ट का शिष्य कौन हुए आगे? हरिव्यास देव। हरिव्यास के देव देव के जो शिष्य हुए हैं वो हैं परशुराम देव। तो परशुराम देव जो है इन्होंने सलेमाबाद में गद्दी स्थापित की थी। तो देखिए निम्बारक संप्रदाय की जो गद्दी कहाँ पर थी? राजस्थान के सलेमाबाद नामक स्थान पर थी। वहाँ पर स्थापित करने का श्रेय किसको जाता है? ये जाता है परशुराम देव को ही। और इनका जो प्रमुख ग्रंथ माना जाता है देखिए वो है परशुराम सागर। तो ये प्रमुख जो कवि थे निम्बारक संप्रदाय के अंतर्गत, और इनकी जो प्रमुख रचनाएं थी और जो गद्दी थी निम्बारक संप्रदाय की, उसको किसने स्थापित किया था सलेमाबाद में, वो चीज़ें हमने देखी। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वो हमने देख ली। अगर इसमें कुछ एक त्रुटि हो गई हो या कुछ एक चीज़ें छूट गई हों तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण चीज़ और दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि जो भी चीज़ें मैं इस लेक्चर में आपको पढ़ा रहा हूँ इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है उनको हम अपने जो क्विज़ के ज़रिए रिकलेक्ट करने की कोशिश करते हैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में। आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, जहां पर हम पूरे के पूरे लेक्चर में पढ़ाए गए प्रश्नों से को discuss करते हैं और उनके उनसे संबंधित आपको एक क्विज़ लाते हैं। कुछ एक चीज़ ऐसी होती है जो यहाँ पर छूट जाती हैं बताने से, उनको मैं अपने जितने भी हमारा क्विज़ है उसके अंतर्गत समेट लेता हूँ। तो आप चाहें तो उसमें भी जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे दिया जाएगा। आगे है देखिए, दूसरा जो महत्वपूर्ण संप्रदाय है वो है राधा वल्लभ संप्रदाय। ठीक है, इससे पहले हमने वल्लभ संप्रदाय पढ़ लिया था, लेकिन अब हम राधा वल्लभ संप्रदाय लिखते देख लेते हैं। इसके बारे में जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, देखिए इसका जो संप्रदाय का जो प्रवर्तन हुआ है 1534 में आचार्य हित हरिवंश ने किया। कहाँ पर किया? देखिए वृंदावन में किया। ये चीज़ें आपने याद रखनी है कि राधा वल्लभ संप्रदाय का प्रवर्तन कब हुआ? 1534 में हुआ। किसने किया? हित हरिवंश ने किया और वृंदावन में किया है। ठीक है, यहाँ पर कंफ्यूज बच्चे इस तरीके से होते हैं कि हित हरिवंश और हरि जो दास थे, ठीक है, जिन्होंने किस सखी संप्रदाय की स्थापना की थी स्वामी हरिदास जी ने, लेकिन यहाँ पर नाम है हित हरिवंश। तो ये दो चीज़ें आपने याद रखनी है, हरिवंश ने राधा वल्लभ संप्रदाय और स्वामी हरिदास ने सखी संप्रदाय का परिवर्तन किया था। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ है देखिए कि राधा वल्लभ संप्रदाय में श्री कृष्ण का प्रमुख स्थान नहीं है, राधा ही इसमें प्रमुख है। तो देखिए पहले जो हमने पहला जो संप्रदाय पढ़ा इससे पहले कौन सा, निम्बार्क संप्रदाय, तो उसमें युगलोपासना श्री कृष्ण और राधा दोनों उनकी उपासना करने का उसमें प्रावधान था। लेकिन जो आपका राधा वल्लभ संप्रदाय है, देखिए यहाँ पर श्री कृष्ण का स्थान प्रमुख नहीं मानते हैं, ये किसको मानते हैं प्रमुख? राधा को ये प्रमुख मानते हैं। और इस संप्रदाय में श्री कृष्ण का उपास्य नाम क्या है? राधा वल्लभ है। तो इसमें आप देखते हैं कि जो राधा है उसकी उसको क्या किया जाता है, राधा को एक वाम भाग में, किसके, कृष्ण के वाम भाग में वस्त्र निर्मित गद्दी होती है और जिसके ऊपर स्वर्ण जो पत्र पर श्री राधा शब्द अंकित रहता है। ये चीज़ मानी जाती है किसके संबंध में, राधा वल्लभ संप्रदाय के संबंध में। ठीक है, तो इसी के चलते इसको राधा वल्लभ संप्रदाय कहा जाता है, है ना। आगे है देखिए, इसमें तत्सुखी भाव को महत्व प्रदान किया गया है। तो ये चीज़ भी महत्वपूर्ण है कि इसमें तत्सुखी भाव को महत्व प्रदान किया गया है राधा वल्लभ संप्रदाय में, और इस संप्रदाय में उपासना का आधार रस को माना गया है। तो ये चीज़ें भी याद होनी चाहिए। और आपको सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है इसमें वो है वियोग भावना इसमें मान्य नहीं है। इसमें केवल क्या है, ये इसकी महत्वपूर्ण विशेषता भी है कि इसमें वियोग सुख की लीला ही स्वीकृत है, वियोग भावना इसमें मान्य नहीं है। तो ये चीज़ें हैं राधा वल्लभ संप्रदाय के संदर्भ में जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अब हम देख लेते हैं जो राधा वल्लभ संप्रदाय कवि और उनकी जो प्रमुख कृतियाँ कौन-कौन सी मानी जाती हैं। देखिए सबसे पहले जो इसके प्रवर्तक ही हैं हित हरिवंश, और इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं देखिए हित चौरासी और स्फुटवाणी, ये जो दो रचनाएं इनकी ये हिंदी के ग्रंथ माने जाते हैं, जबकि राधा सुधानिधि और यमुनाष्टक ये इनकी संस्कृत की कृतियां हैं। ठीक है, तो इस तरीके से भी आपने इनको याद रखना है। अगर बात करें दूसरे जो इसके कवि हुए हैं देखिए हरिराम व्यास, तो इनकी जो प्रमुख रचना है वो है व्यासवाणी, रागमाला, नवरत्न, स्वधर्म और पद्धति। ठीक है, स्वधर्म पद्धति। यहाँ पर नवरत्न तो ये किसकी रचना है? मिश्र बंधुओं के ने भी लिखी थी, उनकी हिंदी नवरत्न थी। ठीक है, इस तरीके से आपने याद रखना है कि हरिराम व्यास और इनकी जो व्यासवाणी, रागमाला, नवरत्न, स्वधर्म पद्धति। तो यहाँ पर देखिए इन जितने भी संप्रदायों के कवियों को इस तरीके से पूछा जा सकता है कि किस कवि का संबंध किस संप्रदाय से है, ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। ठीक है, पहले जो थे देखिए निम्बार्क संप्रदाय में, और अभी जो आपका राधा वल्लभ संप्रदाय है उसमें कौन-कौन से हैं, ये चीज़ें आपने याद रखनी है। तो यहाँ पर हरिराम व्यास पूछा गया है। ठीक है, आगे है देखिए नेही नागरीदास। ठीक है, नेही नागरीदास की जो महत्वपूर्ण रचना है ये है राधाष्टक, और इनमें जो सबसे महत्वपूर्ण नाम है देखिए वो है ध्रुवदास का, राधा वल्लभ संप्रदाय के अंतर्गत। और आपने देखा होगा बहुत बार परीक्षा में ये चीज़ पूछी जाती है कि कौन सा इनमें कृष्ण कवि है, और वहाँ पर ध्रुवदास को दे दिया जाता है मैक्सिमम, और जो दूसरे होते हैं वो राम कवि होते हैं। ठीक है, तो वहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि जो ध्रुवदास है वो क्या है, वो कृष्ण कवियों में शामिल है, न कि आपके जो ज़्यादातर इनको उन कवियों के बीच में दे दिया जाता है जो निर्गुण संत मार्गी कवि होते हैं। ठीक है, वहाँ पर अब इनके जो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं देखिए वो कितने माने गए हैं, बयालीस ग्रंथ माने गए हैं, और जिनमें से प्रमुख जो ग्रंथ माना जाता है इनका वो है भक्त नामावली। तो ये किसका है, ध्रुवदास का है। इनके बयालीस ग्रंथ हैं, और उन बयालीस ग्रंथों में प्रत्येक ग्रंथ को अगर आपने याद रखना है तो उसके आखिर में आपको क्या मिलेगा, लीला नाम मिलेगा। कि इनके जितने भी ग्रंथ हैं देखिए उसके आखिर में इन्होंने क्या लिखा है, लीला लिखा है। जैसे सुख मंजरी लीला, रामानंद लीला, प्रेम दशा लीला, ठीक है, मान लीला, दान लीला, नित्य विलास लीला इत्यादि। तो इस तरीके की जितनी भी लीला से अंत जिन रचनाओं का होता है लीला नाम से, वो सब की सब किसकी हैं, वो ध्रुवदास जी की रचनाएं हैं। बहुत बार आप उसकी ओर जा सकते हैं। तो हो सकता है प्रश्न इस तरीके से भी पूछा जा सके कि प्रत्येक ग्रंथ का आखिरी नाम लीला से होता है, ये किसके कवि के संबंध में है, तो ये है आपका ध्रुवदास। क्लियर है। तो ये है राधा वल्लभी संप्रदाय के प्रमुख कवि और उनकी प्रमुख कृतियां, और इनमें से जो प्रमुख नाम है हित हरिवंश और आपका ध्रुवदास, इनको आपने याद रखना है। आगे है देखिए सखी संप्रदाय। तो सखी संप्रदाय, इसका जो अन्य नाम है देखिए इसे हरिदासी संप्रदाय या टट्टी संप्रदाय या फिर ठट्टी संप्रदाय भी कहा जाता है। ठट्ठी किसने कहा है? ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है। जबकि आप हिंदी साहित्य का इतिहास नगेंद्र वाला पढ़ेंगे तो वहाँ पर उसको टट्टी संप्रदाय नाम दिया हुआ है। ठीक है, क्यों कहा गया है वो भी आपको विस्तार से उस बुक में मिल जाएगा कि इसको क्यों कहा गया है। अगर हम इसके प्रवर्तक की बात करें तो ये स्वामी हरिदास इसके प्रवर्तक माने जाते हैं और इसी के आधार पर इसका जो दूसरा नाम है देखिए हरिदासी संप्रदाय माना जाता है। इस सखी संप्रदाय में देखिए क्या चीज़ महत्वपूर्ण है, इसमें निकुंज बिहारी कृष्ण सर्वोपरि हैं। तो पहले कौन थे? राधा थी, ठीक है, और उससे पहले राधा और कृष्ण दोनों थे, किसमें? निम्बारक में। लेकिन सखी संप्रदाय में क्या है, इसमें जो निकुंज बिहारी कृष्ण हैं वो सर्वोपरि हैं, जो रास जो लीला करते हुए नजर आते हैं। फिर अगली जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए, हरिदास तानसेन के मित्र थे। तो तानसेन कौन थे? ये अकबर के जो दरबारी गायक थे, ठीक है, वो इनके परम मित्र थे और इनका गायन सुनने के लिए अकबर ने साधु का वेश धारण किया था। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ है कि किस कवि का गायन सुनने के लिए अकबर ने साधु वेश धारण किया था, तो वे हैं हरिदास जी, स्वामी हरिदास, जो किसके प्रवर्तक थे? सखी संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। तो ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है इनके संबंध में, हरिदास जी के संबंध में। इनके जो प्रमुख ग्रंथ हैं देखिए, सिद्धांत के पद और केली माला, ये दो इनकी प्रमुख कृतियाँ मानी जाती हैं स्वामी हरिदास की। इसके अलावा जो अन्य कवि हुए हैं देखिए सखी संप्रदाय के, उनमें जगन्नाथ गोस्वामी, बिहारी दास गुरुदेव, विठल विपुल, नागरीदास और सरसदास। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण जो कवि हैं सखी संप्रदाय से रिलेटेड। हालांकि इतने ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैं इनको चलते चलते बता रहा हूँ। सिंपली आपको नाम याद रखने हैं कि ये इस संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं। आगे है देखिए आज का आखिरी जो हमारा संप्रदाय है वह चैतन्य संप्रदाय। और चैतन्य संप्रदाय के जो प्रवर्तक हैं देखिए ये चैतन्य महाप्रभु हैं और इसका जो अन्य नाम है वो है आपका गौड़ीय संप्रदाय। ठीक है, अगर हम इसके दार्शनिक सिद्धांत की बात करें तो देखिए इसका जो दार्शनिक सिद्धांत है वो है अचिंत्य भेदाभेद, या इसको भेदाभेदवाद भी कहा जाता है। ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं चैतन्य संप्रदाय के बारे में। और इसके अलावा जो चैतन्य महाप्रभु हैं देखिए उनका जो दूसरा प्रारंभिक जो नाम माना जाता है वो क्या था? विशंबर था। इनका जो आरंभिक नाम है या पूर्व में जो इनका नाम था विशंबर था। ये भी हो सकता है कई बार पूछा जाए, लेकिन उतनी महत्वपूर्ण चीज़ें ये भी नहीं है। यहाँ से सिंपली इसका दार्शनिक सिद्धांत, इसके प्रवर्तक, इनके बारे में पूछा जा सकता है। और जो महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पर बताई गई है देखिए, इस सिद्धांत की व्यापक प्रतिष्ठा गोविंद भाष्य में मिलती है। तो गोविंद भाष्य किसकी कृति है? देखिए ये है बलदेव विद्याभूषण की। ठीक है, तो इसको आपने याद रखना है कि इस सिद्धांत की प्रतिष्ठा कहाँ पर मिलती है, गोविंद भाष्य में मिलती है, और जिसके रचनाकार कौन है, बलदेव विद्याभूषण हैं। ठीक है, अगर हम बात करें चैतन्य संप्रदाय के प्रमुख कवियों की तो देखिए इसमें राम राय, सूरदास मदन मोहन, गदाधर भट्ट और चंद्रगोपाल, भगवान दास, माधवदास माधुरी, भगवत मुदित हैं।
तो ये इनके प्रमुख कवि हैं। इनमें से जो सबसे महत्वपूर्ण है वो हैं आपके गदाधर भट्ट। और इनकी एक महत्वपूर्ण पंक्ति है जो आपने देखी होगी, बहुत बार परीक्षा में पूछी जाती है, वो मैं आपको सुनाता हूँ। सखी हों श्याम रंग रंगी, देखी बिकाए गई वह मूर्ति सूरत मही पगी। तो इसको आप चाहे तो फिर से सुन सकते हैं, सुन के आप इसको नोट कर सकते हैं। गदाधर भट्ट की ये पंक्ति कई बार परीक्षा में पूछी जाती है। तो चैतन्य संप्रदाय में जो महत्वपूर्ण कवि है देखिए वो गदाधर भट्ट को ही माना जाता है। किसके बाद? चैतन्य महाप्रभु के पश्चात। तो ये थे कुछ एक महत्वपूर्ण संप्रदाय जो कृष्ण संप्रदाय या कृष्ण भक्ति से रिलेटेड महत्वपूर्ण थे, जिनसे प्रश्न बनने की संभावना Ugc net अन्य परीक्षाओं में हो सकती है। अगर इस लेक्चर में मुझसे कुछ चीज़ें छूट गई हों तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर वो चीज़ें बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी न भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।